Hare Krishna, राधे राधे दोस्तों। दोस्तों आज टाइटल पढ़ के आपको समझ में आ ही गया होगा। देखिए हम अपने vasu जी को आज चमकाने के लिए दही से इनका मसाज करेंगे और ये मसाज कम से कम सात आठ मिनट तक आपको करना है, जिससे चेहरे पे चमक आए। दोस्तों मसाज ये वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो गया था मसाज वाला, इसको हमको फास्ट करना पड़ा है। तो आप ये मत सोचिएगा कि हम जल्दी जल्दी कर रहे हैं, फास्ट मोड में किए हैं, नहीं तो आपको ये वीडियो बहुत लंबा पड़ता। तो बहुत ही स्लो से इसको सात से आठ मिनट पूरा मसाज किए हैं, जिससे हमारे vasu एकदम चमक गए हैं और इनके चेहरे में निखार इतना अच्छा आया है। आप देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा गाइस। इसमें हम कुछ मिक्स नहीं किए हैं, ओनली दही लिए हैं, दही से ही मसाज कर रहे हैं। अगर आपका विग्रह कुछ ज़्यादा काला हो गया हो तो उसमें नींबू, इसमें आप थोड़ा सा नींबू भी मिक्स कर सकते हैं, पर हम नहीं किए हैं। हमारा दही से ही हम इनको अच्छा से मसाज करेंगे तो ये चमक जाएंगे। अगर आपसे नहीं होता तो थोड़ा सा नींबू का जूस डाल सकते हैं। हम अपने बाबू से बोल दिए हैं कि आप आंखें बंद करके रखना, हम आपको नहला रहे हैं, क्योंकि ये बोलना पड़ता है, नहीं तो आंखों में जाएगा तो बच्चों को लगता है। तो आप लोग भी जब उनको स्नान कराएं तो ज़रूर बोलिएगा, थोड़ी देर बाबू आंखें बंद कर लो, हम स्नान कराएंगे, साबुन अंदर आंखों में ना जाए। जिस तरह से आप कहते हैं ना, उसी तरह से अपने laddu gopal जी को भी बोलिएगा, फिर स्नान उनको कराइएगा दही से। और देखिएगा कितने अच्छा से इनको चमक आएगा, कितना अच्छे लगेंगे, आप देख लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, देखिए हम मसाज कर चुके हैं, देखिए कितना अच्छा चमक आ गया। हम सोचे आप लोगों, आप लोग बोली थे कि हमको चमक कैसे लाना, वीडियो बनाइए, तो मेरे vasu का भी थोड़ा चमक हमको कम लग रहा था, तो चलो हम इनको स्नान भी करा देते हैं, वीडियो भी बना लेते हैं। और आपको, आप देखिए आपको कैसा लगता है। आप इस तरह से करिए और करके आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके विग्रह में कितना चमक आया। जी हाँ दोस्तों, मेरे बात सुनाई नहीं कर लिए, जी हाँ देख लीजिए। और दोस्तों singhar की वीडियो हम कल देंगे। singhar का वीडियो देते तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता। हम आपको मसाज कैसे करना है दही से, हम आप आज वो प्रोसीजर दे रहे हैं। और singhar जो किए हैं वो भी वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, पर वो वीडियो हम कल देंगे। थर्सडे जो special singhar करते हैं वो हम कल देंगे आपको।
देखिए अब हम अपने laddu जी को भी उसी तरह से करेंगे। वीडियो दोस्तों फिर हम बता रहे हैं, वीडियो फास्ट मूड में है, आप ये मत सोचिएगा हम बहुत जल्दी जल्दी कर रहे हैं, बहुत आराम से इनको धीरे धीरे बहुत प्यार से करना रहता है। वीडियो लंबी हो गई थी, सोलह मिनट हो गया था, इसलिए हमको फास्ट मूड में डालना पड़ा, नहीं तो अच्छा से आप नहीं देखेंगे, बीच बीच में कट कर देंगे, अच्छा से नहीं देखेंगे तो आप प्रोसीजर पूरा नहीं इनको इनके साथ अच्छा से कर सकेंगे। देखिए मेरे laddu देख रहे हैं ना, कितना पीछे में फर्क आया ना, आपको देख पा रहे होंगे। देखिए अगर आपके विग्रह ज़्यादा काले हैं तो थोड़ा सा दो बूंद लेमन जूस मिक्स करके फिर करिए तो और चमक आ जाता है। पर हम लेमन नहीं मिक्स किए हैं, हम तो हमेशा दही से ही मसाज करते हैं, तो दही से ही करके आपको दिखा रहे हैं। वैसे मुझे उतना ज़रूरत नहीं पड़ता है करने को। पसंद आता है दोस्तों तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बताइएगा आज का वीडियो आप, आपको कैसा लगा, क्योंकि आप लोग रिक्वेस्ट किए हैं, आप लोगों के रिक्वेस्ट पे ही हम ये वीडियो डाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी भी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जी हाँ देखिए मेरे laddu नहा लिए, देख लीजिए, देख पा रहे होंगे ना दोस्तों कितना अच्छा साइन आया है। पीछे से भी देखिए आपको दिख रहा होगा, देख लीजिए, देख लीजिए दोस्तों मेरे laddu को भी देखिए कितना अच्छा साइन आया। laddu तो बहुत चमक रहे हैं, देख लीजिए दोस्तों। पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, हो सके तो आप शेयर भी कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, Hare Krishna. हम अपने vasu को पैंटी पहना दें। देखिए मेरे vasu तैयार हो गए।
देखिए ये फ्रॉक कितना अच्छा लग रहा है ना, आप देख पा रहे होंगे दोस्तों। ये जो गिफ्ट फ्रॉक आया था वही पहना रहे हैं, आज थर्सडे है। देखिए दोस्तों मेरे vasu तैयार। देखिए अब इनको हम बैंगल्स पहना रहे हैं, अब देख पा रहे होंगे दोस्तों। पहले हम अब कमरबंद पहनाएंगे, पर ये कमरबंद हमें नहीं अच्छा लग रहा है, अब हम दूसरा पहनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, देखिए ये कमरबंद पहनाए क्योंकि वाइट पे रेड ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब हम इन्हें गले में पहनाएंगे। देखिए नए कान, कान का टफ्स जो मंगाए थे वही आज हम पहना रहे हैं, क्योंकि वाइट पे रेड ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आज सारा singhar हम रेड रेड ही इनका कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों। नोज पिन अब लगाएंगे हम इन्हें।
जी हाँ दोस्तों, देखिए मेरे vasu तैयार हो गए हैं, लगभग लगभग तो रेडी हो गए हैं। अब इन्हें हेयर लगाना है, अंगूठी पहना दिए हैं, अब हेयर लगाएंगे हम। फिर हम बंसी पहनाएंगे, बंसी देंगे। पहले काला टीका लगा दूं लल्ला को, अपने बाबू को। प्यारे प्यारे बाबू आज चमक रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, देखिए अब हम इनको हेयर लगा दिए हैं, आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए अब हम इन्हें टोपी भी लगा दिए, मुकुट भी पहना दिए, पगड़ी भी पहना दिए। अब इन्हें हम बंसी दे दिए हैं। मेरे laddu एकदम रेडी हो गए। आप देखिए और बताइए इनका singhar कैसा हुआ है और इनका चमक कैसा आया है। और ये देखिए पूरा कॉटन है, बहुत ही अच्छा है, आप देख पा रहे होंगे।